Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास मैथ एनसीईआरटी के चैप्टर नंबर 11 की एक्सरसाइज 11.2 का फोर्थ क्वेश्चन करेंगे। तो फोर्थ क्वेश्चन कहता है students, the diagonal of a quadrilateral shaped field is 24 metre and the perpendiculars dropped on it from the remaining opposite vertices are 8 metre and 13 metre. Find the area of the field. तो देखिए यहाँ पर आपको एक फील्ड की शेप बताई गई है, एक जमीन का टुकड़ा है जिसको इस शेप में क्वाड्रिलेटरल के रूप में बताया गया है और इसका जो डायगोनल है स्टूडेंट वो दिया गया है 24 मीटर और एक हाइट ये दी गई है इसकी 13 मीटर और दूसरी हाइट ये है। हाइट मतलब इस वर्टेक्स से जो इस डायगोनल के ऊपर परपेंडिकुलर आया है ये पहली हाइट है और ये दूसरी हाइट है और हमें इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया फाइंड आउट करना है। तो हमने यहाँ पर इसी डायग्राम को आपको नेमिंग देकर यहाँ पर समझाया है कि ये जो आपका क्वाड्रिलेटरल था इसको हमने नाम दे दिया ए बी सी डी और यहाँ पर ये जो डायगोनल है इसका नाम है ए सी और पहली जो हाइट है इसका नाम हमने डी ई रखा और जो दूसरी हाइट है उसका नाम हमने यहाँ पर बी एफ कह लीजिए या एफ बी कह लीजिए ये रखा। हाइट 13 मीटर है, 8 मीटर है और डायगोनल 24 मीटर है और हमें इसे ए बी सी डी क्वाड्रिलेटरल का एरिया फाइंड आउट करना है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर डायगोनल यानी कि AC is equal to 24 metre, height 1 यानी एच वन इसको हमने नाम दिया यहाँ पर डीई, ये है 13 मीटर, एच टू यानी कि सेकंड हाइट बी एफ ये वाली हाइट कितनी है 8 मीटर। अब area of quadrilateral ABCD, area of general quadrilateral क्या होता है one upon two into diagonal into height 1 plus height 2, तो is equal to one upon two ये as it is into diagonal कितना था यहाँ पर 24, देखिए 24 था डायगोनल, ये 24 आ गया, इंटू हाइट 1 कितनी थी 13 प्लस हाइट 2 कितनी थी 8। अब यहाँ पर 24 को 2 से डिवाइड कर दीजिए, 2 ट्वेल्व दा 24, तो यहां से तो बचा 12 इंटू वन यानी कि 12 और इंटू का sign as it is 13 plus 8 21। अब 21 को अगर आप 12 से मल्टीप्लाई करते हैं स्टूडेंट्स तो आपको मिलता है 252 मीटर स्क्वायर। यही हमारा रिक्वायर्ड आंसर है, जो एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी हमें चाहिए था वो हमें मिल गया है 252 metre square. I hope students आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.